दोस्तों, हीरा भस्म आपको बताए गए सारे लाभ तो देती ही है, लेकिन इसमें बस आपको एक बात का ध्यान रखना है। इस हीरा भस्म का प्रयोग आपकी शरीर की जो प्रकृति है उस पर, आपका रोग कितना पुराना हो चुका है, क्या आपको पूर्व में भी कोई रोग रहे थे, इन सारी चीज़ों को देखते हुए हीरा भस्म का प्रयोग किया जाता है। तो कभी भी आप हीरा भस्म का प्रयोग करें तो किसी एक आयुर्वेद आचार्य के संरक्षण में करें, किसी ऐसे व्यक्ति के संरक्षण में करें जिसको आयुर्वेद की नॉलेज हो। डायरेक्ट आप स्वयं से हीरा भस्म या किसी अन्य भस्म का प्रयोग नहीं करें। और इसके लिए सबसे साधारण बात आपको बताऊं जिससे आप एकदम समझ सकते हैं, जैसा कि मैंने शुरू में बताया, इसका नाम है वज्र भस्म। अगर आपने पुराण के ग्रंथ भी पढ़े हैं तो जो वज्र होता था, इंद्र का एक अस्त्र होता था जिसका वो प्रयोग करते थे, लेकिन वो पहला अस्त्र नहीं था। वो पहले सारी चीज़ें चला लेते थे और उसके बाद अंतिम में वज्र का प्रहार किया जाता था। तो ठीक इसी तरीके से हीरा भस्म बहुत ही अलग परिस्थितियों में और किसी कुशल आयुर्वेद आचार्य के संरक्षण में ही इसका प्रयोग करें।